Hello friends, Teach Me Daily के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस चैनल में हम कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम से रिलेटेड टॉपिक्स, प्रॉब्लम्स और ट्रिक्स डिस्कस करते रहते हैं, जो कि बिल्कुल फ्री होते हैं और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स को क्रैक करने में बहुत ही हेल्पफुल हो सकते हैं। तो अगर आपने ये चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसे यहाँ पर से या फिर यहाँ पर से अभी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। रेगुलर अपडेट्स के लिए आप हमारा फेसबुक पेज भी लाइक कर लें। फ्रेंड्स, इससे पहले दो वीडियो में मैंने आपको coding and decoding topic से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना सिखाया था। इस वीडियो में भी हम coding and decoding topic से ही रिलेटेड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे, लेकिन ये प्रॉब्लम्स पहले दो वीडियो से डिफरेंट होंगे और इस टाइप के क्वेश्चंस लगभग सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, अगर ब्लू को ब्लैक कहा जाए, ब्लैक को ग्रीन कहा जाए, ग्रीन को वाइट कहा जाए, वाइट को रेड कहा जाए, रेड को येलो कहा जाए और येलो को ग्रे कहा जाए, तो फिर हमें बताना है कि मिल्क का कौन सा कलर होगा। तो सबसे पहले हम किस कलर को क्या कहा जा रहा है वो लिख लेते हैं। ब्लू को ब्लैक, ब्लैक को ग्रीन, ग्रीन को वाइट, वाइट को रेड, रेड को येलो और येलो को ग्रे। तो फिर हमसे क्या पूछा गया है कि मिल्क का कौन सा कलर होगा। तो जैसा कि हम जानते हैं कि मिल्क कौन से कलर का होता है, वाइट, और इसमें वाइट को क्या बोला गया है, रेड। तो इसका मतलब मिल्क का कौन सा कलर होगा, रेड। और रेड वाला कौन सा ऑप्शन है, सी वाला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। इसमें बोला गया है अगर गो फॉर मॉर्निंग वॉक को इस कोड में लिखा जाता है, गुड फॉर हेल्थ को इस कोड में लिखा जाता है और गुड टू वॉक फास्ट को इस कोड में लिखा जाता है। तो फिर हमको बताना है कि हेल्थ का क्या कोड होगा और हमारे सामने चार ऑप्शन है। तो सबसे पहले हम लिखते हैं कि किसको क्या बोला गया है। जैसे गो फॉर मॉर्निंग वॉक को क्या बोला गया है, डॉलर स्टार क्वेश्चन मार्क और हैश। ऐसे ही गुड फॉर हेल्थ को क्या बोला गया है, फ्रैंक क्वेश्चन मार्क और एट एट the rate. ऐसे ही गुड टू वॉक फास्ट को कैसे लिखा गया है, plus at the rate up वाला एरो साइन फिर हैश। तो फिर हमसे बोला गया है कि हेल्थ को कैसे लिखा जाएगा। तो सबसे पहले हम गो फॉर मॉर्निंग वॉक और गुड फॉर हेल्थ को लेते हैं। तो इसमें हम देख रहे हैं दोनों में फॉर और फॉर सेम है और इनके जो कोड हैं वो क्या होंगे, देखिए दोनों में जो मैच करेगा उसको लेंगे हम क्वेश्चन मार्क, ये और ये। तो इसका मतलब फॉर का साइन क्या है, क्वेश्चन मार्क है। फॉर का मतलब है क्वेश्चन मार्क। अब अगर गुड फॉर हेल्थ और गुड टू वॉक फास्ट को हम ले तो इसमें हम देख रहे हैं कि गुड और गुड दोनों में है, इसमें और इसमें, और दोनों में कोड कौन कौन से मैच कर रहे हैं, एट the rate वाले, यहाँ पे और यहाँ पे। तो इसका मतलब गुड को इन्होंने कैसे लिखा है, एट the rate. तो हमें पता करना था कि हम हेल्थ को कैसे लिखेंगे। तो हेल्थ वर्ड क्या है, यहाँ पे है, और यहाँ पे कोड कौन सा बचा, फ्रैंक वाला। तो इसका मतलब राइट ऑप्शन कौन सा होगा, सी वाला, that is Frank. तो हेल्थ को हम कैसे लिखेंगे, इस कोड में लिखेंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। इसमें बोला गया है अगर वन थ्री फोर मतलब गुड एंड टेस्टी होता है, फोर सेवन एट मतलब सी गुड पिक्चर्स होता है और सेवन ट्वेंटी नाइन मतलब पिक्चर्स are फेंट होता है। तो हमें क्या पता करना है कि हम सी को कैसे लिख सकते हैं। तो वन थ्री फोर को इन्होंने कैसे लिखा है, good and tasty, four seven eight को सी गुड पिक्चर्स और सेवन ट्वेंटी नाइन को पिक्चर्स are फेंट। तो अगर गुड एंड टेस्टी और सी गुड पिक्चर्स को हम लें तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि दोनों में गुड गुड सेम है और यहाँ पे इनका कोड क्या है, वन थ्री फोर और फोर सेवन एट। तो इसका मतलब दोनों में गुड गुड है, तो इसका मतलब इन दोनों में कोड कौन सा है, फोर और फोर। और गुड का मतलब क्या होगा, फोर, क्योंकि ये इस कोड में मैच कर रहा है। सी गुड पिक्चर्स और पिक्चर्स are फेंट को अगर लें तो यहाँ पे भी क्या है, पिक्चर्स और पिक्चर्स क्या है, सेम है। और इन दोनों में जो कोड है वो कौन कौन सा सेम है, सेवन और सेवन। तो पिक्चर्स इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, सेवन। और हमें पता करना था सी इक्वल्स टू कितना होगा या फिर सी का सिंबल कौन सा होगा। तो सी है यहाँ पे और सिर्फ यहाँ पे क्या बचा है, एट। तो इसका मतलब सी को हम कैसे लिख सकते हैं, एट, और डी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। चलिए एक लास्ट क्वेश्चन करते हैं। इसमें बोला गया है अगर रेड वर्ड को इस कोड में लिखते हैं, राइप वर्ड को इस कोड में लिखते हैं, तो फिर डियर वर्ड को किस कोड में लिखेंगे इन चारों में से। तो रेड को कैसे लिखा है इन्होंने, percentage hashtag star और डॉलर। राइप को कैसे लिखा है? Percentage star at the rate और कॉपीराइट। तो अगर इन दोनों वर्ड्स को ध्यान से देखें तो हमें क्या पता लग रहा है कि जो दोनों में आर आर वर्ड है वो सेम है और यहाँ पे परसेंटेज का क्या है साइन यहाँ पे भी मैच कर रहा है। तो इसका मतलब आर को हम कैसे लिख सकते हैं परसेंटेज में, आई को कैसे लिख सकते हैं? देखिए आई यहाँ पे भी है और यहाँ पे भी है और ये ऐसे तिरछे में है और यहाँ पे क्या है स्टार तिरछे में है। तो हम आई को कैसे लिख सकते हैं स्टार में। ए को कैसे लिख सकते हैं? ए को लिख सकते हैं हैशटैग में। और ई को कैसे लिख सकते हैं कॉपीराइट में। और लास्ट वन पी को एट the rate में। तो डियर वर्ड को कैसे लिखेंगे? देखिए डी वर्ड है लास्ट वन, तो डी हो जाएगा डॉलर, ई है यहां से लास्ट वन कॉपीराइट, ए है आर के बगल में यहां पे है हैशटैग, are are है परसेंटेज। तो which answer will be right? Dollar copyright hashtag star, that is D वाला। तो दोस्तों इस विडियो में इतना ही। Coding and decoding topic से रिलेटेड और वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो इस विडियो के लास्ट में आपको लिंक मिलेंगे, आप वहां से जाकर उन्हें देख सकते हैं या फिर आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर भी उन्हें देख सकते हैं। Coding and decoding topic से रिलेटेड ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसे लाइक करें और कमेंट बॉक्स में हमें लिखकर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। साथ ही इस वीडियो को फेसबुक, ट्विटर और गूगल प्लस में ज़रूर शेयर करें। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की ऑनलाइन Hindi में प्रिपरेशन के लिए आप Teach Me Daily का यूट्यूब चैनल अभी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो इस विडियो में इतना ही। Thank you for watching. Bye.